अम्रावति में एक हैरतिंगेज मामला सामने आया है जहां एक लैब सी सीधा जिला परिशत सदस्य को एक प्रतिक्ष प्रस्ताव दिया किया कि कोड़ा की रिपोर्ट उन्हें सकारात्मक या नकारात्मक चाहिए पूछताच के दौरान सदस्य ने खुलासा किया कि रिपोर्ट की पीछे एक बड़ा रैकेट सक रिये था इस समन में चिला परिश्यत के मुख्यकारीकारी अधिकारी ने ग्रामिंग शेतरों में सकारात्मक रोगयों के दस्तावेजों की चांच का आदेश दिया है अमराथी में चिला परिश्यत की स्वाससमीती के सदस्य प्रकाहसाबले ने सोमवार को चिला परिश्यत की एक सारवजनिक बैटक में इसपारे मीं चांचारी दी शेहर के साथ साथ जिले में भी कोरोना की मरीज पढ़ रहे हैं जिनमें हर दिन 800 से 900 मरीज सामने आता हैं हाला कि प्रकास साबले ने आरोप लगाया कि कुछ बैंक से 2 लाख रुपय का कोरोना बीमा लिया जा रहा है और लाब और कुछ डॉक्टरों की मदद से रिपोर्ट तयार की जा रही है पते की बात तो ये है कि एक बार किसी व्यक्ति ने बीमा करवा लिया तो उसे लाब में परिक्षन करने के लिए कहा जाता है परिक्षन रिपोर्ट सकारा आत्मक होने के बाद संबंदित व्यक्ति को 14 दिनों के लिए एक निजी अस्वतार में भरती कराया जाता है संबन्द चिकित्सक को शिल्प का भुकतान करने के बाद शेश बीमार राशी को उस व्यक्ति के खाते में जमा किया जाता है साबले ने ऐसा किया है और यह दावा भी किया है कि उसके पास संबन्द में मस्बूत सबूत है चिला परीशत की बैटक में यह अब मुद्दा सामने आने के बाद बबलुदेश मुख ने भी कहा कि उन्हें भी इस तरह की शिकायत मिली है मुख्यकारीकारी अधिकारी अमोल येज ने कहा कि वह इस मामले को देखेंगे जहा एक और सरकार और प्रशासन कोरोना को लेकर सक्रिय हुई है वही ऐसा मामला सामने आना चिंता जनक है बीसीन नियूस के लिए दिशा हटवार की रिपोर्ट